हेलो गाइच मैं प्रभात रंजन आप लोग का यूनी एक्जाम पीचेस में स्वागत करते हैं हमने पिछले क्लास में एक स्रिंखला शुरुकी है बिहार स्पेसल के बारे में किस की स्रिंखला भुगोल की स्रिंखला आप लोग को ये भी जनकारी है कि 12 फरवई 22 को बिहार प परवरी 23 को होना है आप ये भी जानते हैं कि बिहार पीचेस में कि पेपर में खास्यत है उसमें हर साल कम से कम 20 से 25 प्रस्ट जो है बिहार स्पेसल से पूछे जाते हैं और इसी को कभर करने के लिए हमने बिहार स्पेसल के क्लास स्टार्ट किया किसका स्टार्ट किया बिहार स्पेसल क्लास से स्टार्ट किया और खासकर जोगराफी की सिरिंख्ला स्टार्ट किया पहले क्लास में हमने बताया उसकी भगवलिक स्रचना क्या बताया हमने भगवलिक स्रचना बताया मैं आप लोगों को बिहार की अफ्वा पर नाली में बिहार की नदी बहती है कौन से इंपॉर्टेंट नदी है और किस नदी का उद्गम कहा हुआ है और उसका संगम अस्थाल कहा है इससे एक प्रस्थन हर साल पूछे जाते हैं दम डिफिनिट है हो सके कि किसल गैप हो जाए कोई बड़ी बात नहीं है मगर अभी तक जो ट्रेंड देखा गया है पेपरों का ट्रेंड देखेंगे एलैसिस करेंगे तो उसमें नदी प्रनाली पे एक सवाल पूछा ही जाता है बिहार इस्पिसल के नदी ठीज आ है ठीक है और उसी कि सहायक नदिया भहुश्य आसा अधा आप लोग को कि बिहार जो है मद्द गंगा मैदान के शितर में मंद गंगा मैदान के छेत्र में मंद गंगा मैदान के छेत्र में बसा हुआ है और पुरवी भारत का हिसा है तो आज हम लोग पढ़ेंगे कि बिहार की नदियों को कैसे कौन सी नदी और कैसे बाटें तो आप यह भी देखेंगे देखें मैप में आप लोगों बिहार को दो और दशनी विहार और नौट और साउथ और इसी दो भागों बाटे विहार खुमलो और गंगा नदी जो है बिहार को बीच देखिए बीच से बीच से निकलती है और इसके उत्तर से जो नदिया मिलती है उत्तर जो निकलती है खासकर हिमाले चर्च से निकलती है कहां से हिमाल से कौन से माले नेपाल ही माले से उत्तर के बहती हुई गंगा में आके मिलती है और दच्छिन के निया जो है पठारी छे से निकलती है कोई कैमूर के पठार से निकलता है कोई छटा नाक्वुर पठार से निकलता है और दच्शनी की बहुत था हुई और जा के मिलते नहीं कहां पर गंगा नदियों सबाएओं सभी नदियों का संगंध्वा स्थ जो है वह घंगा ही है अब कAttे अ VID講 लियां ग Regular गया अठीच के या से निकलती है उत्र ब्यूनकदि अधेजीषैंट एक सर्यू घागरा आप जो बलते हैं सर्यू नदी घागरा दूसर्ट एक गंड़क फ्रिबुडि गंड़क पागमती कमला बलान कोशी और महाननंदा महाननंदा महानन अधय आप भांड ऑल जब दसीन भाल की नदियों party फिर देखेंगे कि सभी नदिया किसी ना किसी पठारी से निकलती है और गंगा उसकी सहायक नदियों में जाके मिल जाती है कौन को से नदिया देख लिए सोन नदी पता ही आपको अमर कंटेक्ट पठार से निकलती है पुन पुन उत्री कोयल फालगो नदी तो है ही बहुत चर्चाय में रही है बताएंगे एक एक करके हर नदी पर चर्चाय करेंगे क्योंकि नदियों से स्वाल पूछा गया है और ल पंचाने और क्रमनासा नदी जो है कि दशन भिषार की नदिया है जो दांगा में चीज्ट में मिल जाती है अब देखिए हमने बताया है गंगा जो है बीच व बीच निकलती है बक्सर से घुषती है और इधर खागरिया से निकल जाती है और पूरे बिहार को दो भावती ह उत्तर भीहार दस्तनी भीहार यह नहीं बाठती है अब भीचों बीच से निकलती है अब खुद देखिए मैं पर ने बताया है उत्तर भीहार के नदिया कौन-कौन यह घागरा निस्वर्जी नदी यह घंडड़क यह पजबी चंपान बेल्ट है पुढ़ा यह बुढी घंड़क, पुर्भी चंपान का बेल। पुर्ड़क Mercie टें मिल जाती है यह है कमला जो बोले हमने कम्ला त्रिकवसी नदी जो अँशुपास से फिर यह माहानंदा नदी महानंदनदी देखे रशीघत नहीं है। मैप्स से दिख लिए और किलिए हो जागा मैप्से क्या है देखी मैप्से यह करमासा नदी बक्सर डिस्टिक्ट इसके निकलती है बतायेंगे सब्सक्राइब हर नदी पर चर्चाएग कीजाएगी। सोन नदी जो निकलती है अमर कंड़ा के पहारी से उसके बाद यह पुन-पुन नदी यह पुन-पुन यह फल्गु नदी जो गया वाला जिस्ट जो गया बेल्ट है देख रहे हैं गया इसी नहीं पसा हुआ है क्यूल इसी पे पूल क्यूल फिर अजय नदी ठीक है यह उत्त अगला है हम लोग करके जो इंपोर्टेंट नदी है गंगा उसके चर्चा करेंगे गंगा जो ने पता है कि गंगा नदी जो है आपने बहां मैं बताया भी आपको कि गंगा मद गंगा द्वाब बसे मिया है तो गंगा नदी का उत्ता वात में बहें करती है और यह बिहारं में पर्वेस कहां करती है guarantee & gaja baksar में वहां परवेस करती है और यहीं चांसा को था किसके किसके भी सेर्सा सुणी ओप्लस हिमायों के बीच में जो त्यहास में परहाया जाय में को इसकी कुल नमभाई 25 mesmo पचीश जो पह पचीश किलोमेटर 2525 कुल नमभाई één कुल कहा से उत्राखंट से निकलती है औरे जहां गिरती है कहां पे कहां जाकी गिरती है वहां तक में बात कर रहा हूं कि बिहार में कुल लंबाई कितनी है इसकी जो बिहार में देखेगा मैप में इस यहां से यहां तक की लंबाई कितनी है 445 किलोमीटर की लंबाई है यह उत्राखंड से इंकलती है उसका आती है कहां यूपी फिर बिहार फिर वेस्ट बंगाल और जारखंड और भी डिस्टिक है सातार डिस्टिक से पुछा भी परस्न किया है कि गंगा नदी जो है कितने तुम राज्यों से निकलती है ठीक है वह बिहार के भोगल यह प्रहाए जाएगा तो उसे बताया जाएगा अभी यह मैं बता दू कि गंगा नदी के लंबाई जो है यूपी में सबसे अधिक से घींदसर नंबर पहjd'm की और प्रहिह दूसरे नंबर पहुएत्स प्रहता जांधी कि लंगा नकैसे अलकिसे हैं अट-ष binder वेश्ट किलोमीटर में वेशka यूपी में एक नम्बर सबसे अधिक लंबी वेश किंगा नन दूसरे नंबर पह और बिहार में तीसरे नंबर पे सबसे बरी नदीद में गंगाणादी हैं अब इसकी सहाएक नदीया वह नोगा दिया वह दाया था कि बाएं और से यह देखें बाएं बाई और से इसकी बाई और से जो उत्तर के तरब से मिलती है वो नदिया देख लिए उन्हें चप्चाई वेकी हैं अभी देख लिए एक बड़ा और भाई और से उत्तरदिशा से कोन-कोन घागरा गंडक बागमती बलान बुधी गंडक कोषि कमला और महानंदा कहीं करें कमला बलान एक ही साथ मिलता है कि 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 can तुम्हें कमला बलान एक ही साथ मिलता है और कहीं कहीं कमला अलग बलान अलग मिलता है एक कमला बलान नदी है और दाइए और से दशिंदिशा से देखिए बताया था ने उत्तर दिशा से कौन-कौन घगधर यानि स्वर्यू नदी गंडक बुड़ी गंडक भागमती बागमती कहां यह कमला कोशी मानन दा अद्दक्षिन से कौन-कौन क्रमनासा नदी यह बेल्ट जो है बक्सर और बेट से सोन पुन-पुन फल्गू अब है इसका प्रवाव क्यों सा है इसका पुछा गया कि गंडक नदी बिहार में बिहार में कित्रे जिलों से बहती है कि पच्छिम से पुरव की तरफ चलेंगे पच्छिम से पुरव पच्छिम यह हुआ आपका है वेस्ट और इस्ट यह हुआ और बीचोबीच भाग काटती है कि गंडक दी बिहार को तो चलेंगे पच्छिम से पुरव की तरफ तो देखिए कौन-कौन सा है पलेबक्सर भोजपूर सारन पतना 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 बैसाली यहां पर है बैसाली उल्टा हुए बैसाली समस्तिपूर बेगुस राय लखिस राय खगडिया मंगे भागलपूर कटिहार कि इतने दिश्टिक से वह गुजरती है कि यानि 12 जिलों से गुजरती है काउंटर लिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस हेगारों और 12 जिलों से गुजरती है कि प्रसंद पूछा गया प्रसंट है ठी धिश्टिक में सबसे अधिक है कहां पर पटनार इससी काज़कम घंगा कई बनाने का एक कि रही दोनों कि रहे हाए जो तीरे जिलों में बनेगा है सब्सक्राइब में यह और यह क्रिडोर का खास्यत यह है कि जैवी खेति को बढ़ाने के लिए यह क्रिडोर बनाया जा रहा है इसमें धेचा चाहिक और यह 17 से 22 के स्किम है किसका बिहार सरकार का नहीं पची सो एकर जमीन में जैवी करिडोर बनाया जाएगा और जैवी खेती को बढ़ावदेने के लिए कारेकम चल रहा है 22 मिस्तमाप्त होगा इसको आगे बढ़ाया जाएगा प्रिसी टोर्ड मैप के माध्यम से और तेरा ज गंघा नदी में एक मिलता है डॉल्फीन क्या मिलता है डॉल्फीन या तो डॉल्फीन दीवस मना जाता है 5 October को ठीक है और एक और बात है गगा नधी में किनारे ही इसके एक ट्रेनिंग के एन खुला गया है इन्लेंड नविगेशन इंसिट्ट नेश्नल इनृड इन नविगेशन इंसिट्ट वो पत्ना में खुला गया है ठीक है यह प्रस्ण सब बनेंगे डॉल्फीन दिवस कमना जाता है डॉल्फीन इसर सेंटर कहां पर है नेशनल इनलैंड इन्वेकेशन इन्चूट कहां पर है एक और बात है गंगक बारे में कि आप लोग जनकारी होगा एनडवलू यानि नेशनल वाटर वाटरवेज ने इने एनडल वन में जो इलहाबास से हलदिया जाती है लुटा करें परियाग राज हो गया है प्रियाग राज यह उपीस इंकलती है बिहार जारखंड और वेस्ट बंगाल और हल्दिया पड़ता है वेस्ट बंगाल कि फरक्का नदीबीश में सामिल हो जाएगे यह गंगा पर ही है यह यह नेशनल जो है वाटरवे वन है यह गंगा पर है प्रियकर नेशनल वाटरवे बनाया गया है जो है गंगाल दीब है शोल्टाव बीस किलोमीटर है यह जो बिहार से भुजरती है घंगा भी हार में है जो बियाद रखेगा इसे प्रस्झे जाते हैं पूछे भी गये हैं और पूछ जा रहे हैं लागता अब हम रोग घागरा हमने देखा था कि उत्र भाज की नदी उत्तर बिहार की जो नदी थी वह पाली सी घागरा ठीक है यानि शर्यू नदी के बारे माद करेंगे इसका उद्ग मस्तल कहा है माप चो चुंग क्या है माप चो चुंग हिम्ना जो है गलेश्यर जो नेपाल में निकलती है बताया है कि उत्र बिहार की नदिया जो भी है महीं माले यह से निकलती है तो माब चोचुग जो हिमनाध नेपाल से वहीं से निकलती है यह कौंश नदिय में 60 नमभाए 33 किलोमेटर है कि हिए और यह यह क्या करती है प्रयाब मार्ग बदलती रहती है जग जग टाइब से इसलिए उत्रभियार ऑतर परदेश वबिहार की सिम्हा रिखा वी में बनाती है ठेक यह देखेगा आपको मैं दिखाई तहूं मैं पर यह देखिए यह घाव रहा नहीं है ठीक है यह सीमा रेखा बनाती है उतर पर देश्व बिहार के अच्छा यह बिहार में प्रवेस कहां करती है भाई आयाएगी कहीं से नेपाल हिमाज सिनकल करें तो बिहार करें तो दरोली जगा है सिवान डिस्टीक में वही पर यह पर्यवेस करती है और यह संगम जब कहां मिलती है इसका संग मस्तल कहां जब कर दी तो रिवली गंज सारन डिस्टीक यह और चपरा के नाम से सारण डिस्टिक में रिवली गंज पे यह जाके गंगा में मिल जाती है इसकी प्रमुक्त सहायक नदी कौन कौन सी है राप्ती बैंक नर्सी मिलती है और सारदा और बिहार में अक्सर प्रश्ण में सहायक नदिया भी पूछी जाती है कौन किसकी सहायक नदी है ठीक है याद रखी गद्रवली में प्रवेश करती है रिवली गंज सारण जली में जाकि गंगा मिल जाती है राप्ती बैंक नर्सी और सारदा इसकी सहायक करती है अब अब्या नदी का नाजी बात करें तर का मशने सब्सक्राइब नदी ये भी नदी तौह उतर विहार एक नदी गंगा के भीच में बिहार इस निकलती है तो उतर नादी है कमला महावारस सरज़ज से निकलती है नेपाल से कुल लंबाई 308 km कुल लंबाई इस कमला नदी की कुल लंबाई और बिहार में इसकी लंबाई जो हो जाएगी 120 किलिमीटर, 120 किलिमीटर इसकी लंबाई हो जाएगी, बिहार में प्रव्यस कहां करती है, जैनगर मदवनी डिस्टिक में, मदवनी डिस्टिक है जैनगर जो बोडर पे है, नेपाल के बोडर पे है जैनगर, वहाँ पे यह प्र पर मुख सहांज नदी कौन सी है सोनी धौडी बुती बलान त्रसुला यादरर किये सोनी धोडी भुती बलान और त्रसुला और यह नदी बाती किस-किस डिसिक से है तो मदभानि में पर्वेस करेगी फिर दरभंगा में आएगी और फिर सहरुसा और खगडिया डिस्टिक ठीक है मदवनी, दरभांगा, सहरशा और खगडिया डिस्टिक और यह घगडिया डिस्टिक में ही गंगा से जाकर मिल जाएगे ठीक है अगली कोशी नदी सोक नदी बोले आता है बताएंगे छोटी नदी उतगमस्तल गोशाय अस्थान नेपाल सब उतर भिछार की में मैं bemता है उनुनेपाल निकलती है तो नेपाल ही होगी कोरिए स्थान नेपाल निकलती है इसखें कुल लंबाई 729 किलोमीटर यानि इसकी कुल लंबाई जहां चली और जहां गिरेगी इसकी कुल में बता रहो हुआ है बिहार में प्रवेश करती है भीमनगर सुपॉल डिस्टि के पास यह प्रवेश करती है संगम कहा है कुरसेला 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 कटिहार कटिहार यहां पर करती हार के पास जो है यह गंगा में जाके मिल जाती है त्टे यह कहां पे कुरसेला कटिहार में गवास मिल जाती है इसकी सांझ नहीं कौन कोशी है दूद कोशी सून कोशी भूत कोशी इंद्राईथी और अरून कोशी सब कोशी लगा है जिसके नाम में कोशी लगा हो एक अलग नाम है इंद्रावती और भी नदिया साहिक है छोटी-छोटी जो इसको इसको बिहार का सोक भी नदी भी कहते हैं और भीहार की अभिसाब भी कहते हैं क्योंकि यह अपनी धारा बार बार चेंज करते रहती है और बाढ़ लाने के लिए उत्तरदाई भी है जब धारा चेंज करेगी तो गाउं के गाउं काटके अपने साथ ले जाएगी इसको कोश की भी बलते हैं भीहार का सोक भी बलते हैं और तरविहार के इस बेल्ट में, खासकर यह कोई सा west का बेल्ट है, इश्ट के बेल्ट में- सुपोल्प ऑलजोदिष्ट के बेल्ट में, बाठ लाने कारण में कोशी का भूद्बरास्थान है। इसलिए इस पर समझवता हुआ भारसरकार और नेपाल का और चोवन में इस पर तर्डवन का निमान उसके बाद शुरुवा और बना भी है फिर भी समस्या आज भी व्याप्थ है अब ये महानन्दा नदी जो है ये नदी भी उत्तर बिहार की नदी है उत्तर बिहार की नदी है महानन्दा ठीक है ये निकलती कहाँ है महा लदिराम पहारी से महा कहीं मिलता है महा डिलाम पहारी से दो की जगण डो मिलता है ये महा लदिराम पहारी से निकलती है ठीक है और बिहार में कहाँ प्रविस करती है किसंगंज नहीं बताया था ना किसंगंज कोई सा है सबसे इस्ठवला जीला किसंगंज यहां से बिहार में प्रवेस करती है और इसकी परमुक्त हाईक नहीं कुन है मेची पुछा के हैं प्रस्ते कि मेचि किसके यह महानंदां की साहेक नहीं है बलासोन कंकाई और नागर कि और और परभावावीत कहा होती है किस दिश्क से किसन गजगार पुर्णहाँ प्रौणी तीनों बॉनरी लाका सिर्थी तिनों डिस्टिक ऐसे से भूर यह चलड हाई रहे पेद्न तरह सो नती है टिक गंगा के लचीन भी这个 है आप देखिए कहां से निकलती है यह अमर कंटक के पहारी से मदपरदे से निकलती है ठीक है कहां से अमर कंटक की पठार से मदपरदे से निकलती है सोन और रेवा नदी जो है यह इसे निकलती है इसकी कूल लंबाई जो है कूल लंबाई ने निकलती है यूपी जहर खंड रोते वे यह पहुंजाती है कहां पर बिहार में यहां यूपी से एंपी निकलेगी यूपी आएगी यूपी से जहर जहारखंड नहीं अखनग और इस प्रवेस करती है बिहार में और बिहार में इसके लंबाई जो है 202 km है कि इस नदीक लंबाई 202 km हुआ बिःहर रिवेस कहां करते हैं रोहतास दिस्टिक ने बताया था रोतास दिस्टिक जो है यह केमूर कोगा यह बक्सर का बेल्ट होगा यह रो हतास का सब्सक्राइब होगा जुबोटर लगता है जारकंड से भी प्रवाइद को होती है रोतास और अरंगाबाद और पतना रोतास बीची परता है और अप्रविश्क करना है सपोल्च और यह पतना और पतना में जाके निकट मनेड में गंगा नदी से जाके मिल जाती है परमुक्स हैग नादी ओन को निस्की है तो गोपद कोल अब इसकी गोपद को नहीं आदास अ हंप कॉन ए को ने टाथ सभी कोईल और यहांद अभिस पता है मनेड में मनेड पड़ता है है अधर द गाल यहां मेन च्वरीप का जाके मिल जाती है अब गंड़क नदी इसका अन नाम क्या है गंड़क का नरायनी नदी बोलते हैं नेपाल में इसको साली ग्रामी नदी बोलते हैं सदा नीडा जब इतिहास परेंगे तो सदा नीजारी कहा गया है रिगवेट काल में और सब्त गंड़की यानि सब्त धाराओं से मिलक बनी है इसलिए इसको सब्त गंड़की भी कहा गया है ठीक है यह निकलती है नेपाल हिमाले से और कुल जाई 260 किलोमेटर हो जाती है बिहार में परग्रिस कहां करते ही तो भैसा लोटन यह जब भैसा लोटन जगा है और अभी भैसा लोटन जो जगा है घूमने के दिश्टी कौन से उत्तर भीहार की एक अच्छा अस्थल है पैटन अस्थल करूप में बिक्सीद भी है पिक्निक अस्थल अभी एक तारीक आने वाला है तो लोग पिक्निक में जाएंगे भी भैसा लोटन जो है पचिन चंपान पड़ता है वहीं पर यह नदी जाके प्रवेश करती है और कि मिलती कहां है तो हाजी पूर में गंगा पहले जा घाट के पास हाजी पूर 25 साथ कहा गया है और मैं बता दूँ रख को कि दो लोग सवास्य तरहें एक हाजी पूर एक बैसाली ठीक हाण बैसाली है और इसकी परमुख साभी抖लान दी टून है काली गंडक और अब तृसूली गंगा क्या नाब है काली गंडक और तिर्सूली गंगा कहा कहा से किस किस दिए प्रभाइवद होती है तो तो चलेगा पछवी-चमपान से बगल पर त यह पुर्भी चंपान उसका पड़ता है इसके बगल में गोपाल गंज ती सी नीचे आता है मुझःफर पर बालमीकी नगर बनाया गया है अब बताया जाएगा अगे परयोजनाए परहेंगे गंटक नदी परजनाज पढ़ना है तो बताये बैराज है कउन डार नहर गारा जाती है किस दिसक में ज आती ये जो है सारण से और और यूथरा और करती है विःत्तर पर्देश और शे हर और ये बिहार की सीमा विद्राती है उत्तर पर्देश ये जन उत्तर पर्देश उत्तर पर्देश और बिहार ये पच्वी चंपान से इकलती है तो ये बोर्डर बनाती है उत्तर पर्देश बिहार की ठीक है इसी पर पूल बना हुआ है जिसको पार करके पूल पच्वी चंपान के लोग इधर कहां आपके गोरख पूर और बगल में कूसी नगर पड़ता है वहां जाते हैं छिटाणी पूल के नाम से फ्यामills होधो दफर करके जानते होंगे छिटाणी पूल के इस यहां गंडक है और बुड़ी गंडक कि नदी बिहार से निकलती है यही पे चोतरवाब बिशमपुर पश्मिन चमपान पड़ता है वहीं से निकलती है उसकी कुल लंबाई 320 किलोमेटर है कितनी है 320 किलोमीटर है और इसकी प्रमुक्स है कि नदी कौन कुन है दंदा तहीं कि दंडा भी मिलता है कहीं कि दंदा दंदा मसान हरहा धनवती शिक्टा और धनवती नदी के उठान के लिए भीहार सरकार ने काम शुरू कि किया गया है क्योंकि यह बिलुप्थ हो गई थी नदिया बिलुप्थ होने का यह था कि बहुत से लोग ने धनवती नदी पर पुरवी चंपान पढ़ता है तो लोगों नदी के जमीन को यह घर बना लिया तो इसी बिलुप्थ हो गई तो इसको उठान के सरकारेश्ट पर काम कर रही है और शिक्टा नदी है और बिहार मे नदी नदी में निकलने के बाद यह नदी जब शिकल्ती हांसे चतरपाव विशूनपूर्च है वहांसे उसका नाम होता है सिक्रनन, क्या सिक्राना नदी? ओर इसमें त्योर नदी मिल जाएगी इसमें तब हो जाएगा अगहा में दोडिगंडडक इसलिए दो नहर निकलेगा इसका सिक्राना नहर और त्यूर नहर बताएंगे नहर पर नाली परहेंगे तो बताएंगे जो सहाइक नदी गंगा की सबसे लंबी नदी है इसलिए उत्र भिहार की बिहार में गंगा की उत्री सहाइक नदी है ये ठीक है एक मिन में पानी पिलू कि अब लोग कोई डावट हो तो नीचे कमेंट सेक्षन में कमेंट कर सकते हैं अब है बागमती नदी ये भी उत्रबिहार की नदी है ये बुड़ी गंडे के बाद बागमती नदी ये निकलती है महाभारा स्रेनी निपाल से निकलती है ये भी बहुत तभाई माचाति है मैं बता रहा हूं पहले ये ये निदा समयाा के निकलती है कुल लंभाई इसकी 586 किलमेटर है जहां से चलती है जहां गिरती है और फिषार में नदीไ Şimdi इस में तुश्म पर्वेश करती है तो पूर्वी चंपांगी बगल में सितामधी दिस्टिक पढ़ता है यह ही पर पकता है भी देंग येश्टे करती हैं और परसात के समय में जब नेपास पानी अधिक भाब हो जाता है तो पुरवी चंपानी प्रक मिल में प्रटा सुपार करता है दुटा हुआ मचाती है दो दिस्टिक में हर साल तबाही मिचाती है और इसीति यह होती है कि टूट जाती है रोड जो सरक संसाल बोलते हैं रेल्वे सब संचार टूट जाता है कहां से अधर दिस्टिक से नेपार सीवहर उसीता मढड़ी का इस पर बनाया जा रहा है पूल बनाया जा रहे हैं संचार के लिए उसा बात अलग है इसकी सहाइक नदी कौन-कौन है लाल बकईया और जो उधर की बिल्ट को होंगे बोलते होंगे बकईया नदी से मसलिया लिते हैं यह बहुत मिठो खेला करो मच्री ठेक है जो मासाहारी हो उनके लिए मैं बात कर रहा हूं, सखारी वाला कि नहीं बात कर रहा हूं, एक भोचपोरी में कहावत है, फिर छोटी बागमती, जमुने, कोला, लंज धोई, इसके सहाइक नदी है, लाल बकईया, छोटी बगमती, लंज धोई, जमुने, और कोला, किस-किस निश्चे बहती ह और कहां गिरती है यह सीतामधि सिवहर मुझभपरपूर दरभंगा समस्तिपूर और बेगुसरा और गंगा में यह मिल जाती है उसके पहले बुड़ी गंडग मिलती है फिर बुड़ी गंडग जाके गंगा मिलती है कि के कि अभoba है कि आभ है next फालगू नदी दच्छिन-विहार की नदी majhan कि दज्छिन-विहार की नदी दे ज्ला पृफल नदा को निकलती कहां सेहे बताव को शेrendija मैंक्सम पठारों से निकलती यहां मिलेगा मोहना नदी और इस मोनानदी के मिलने अक विद्व यहां मिलेगा मोहना नदी नहीं की मिलने के बाद फल्गु नदी बनेगा पूछा गया प्रश्ण है कि मोहना नदी कहां पे है और किसकी धारा है मोहना नदी और इसी नदी को निरंजना नदी की धारा इसकी है फॉल्गु नदी का निरंजना नदी या कहें तो वह लिल जान नदी बोलते हैं और पहले जान ले नियंजा नदी के किनारे ही हमारे गौतम बुद्ध को ज्यान की प्राप्ती हुई थी बौधी बिज के नीचे 35 की अवस्था इसके बास से बहुत रगया बहुत फैमस हो गया और इसी बौध गया में बहुत गया जोह है महाभोधी मंदिर भी और बिश्टू मंदिर भी को बोध फैमस हैं और फोल्गु नदी बरतमान में इसलिए था च्रफ वहार सरकाद वारा रबर डेम बनाया गया था फल्गु नदीप अब प्रिशे रबर रबर का डेम बनाए भई नवत कीजिए जाके देखिए पढ़िए उसके बारे में रबर कहीं बना हुआ है उसका सिस्टम कुछ है टेक्निकली कुछ सिस्टम है वह बताया जाएगा प्लेंट क्लास में बताय पी कहाँ पि है टालपतना में गंग्र नदी में जाके मिल जाती है ठीक है और इसकी प्रमुक्षायक नदी है लुकायन गोहरा खूरी और धन्राजी कौन लुकायन खोखरा खूरी और धन्राजी यह इसकी क्या है प्रमुक्स सहायक नदिया हैं आई समझ में क्यूं फेमस है और एक और खावत है फल्गु नदीक नारे ही हर साल पिंडदान करते हैं हिंदू मानता के अनुसार आपके जो पुर्वज का देहां थो जाएगा तो उनका पिंडदान कहता है वो कहां कहता है फल और पुन पुन नदी यह भी दचिन भ्यार की नदी है पुन फुन चौरहापाहारी जरकंड निकलती है कहां से और यह किस-किस दीक इस प्रवजुस होती है तो ऑरंगाबाद यह बोटर पे जरकंड के वहां से प्रवेस करती है अर्वल उसके बगलदें पड़ता है किसे के अरवल डिस्टिक बनावाए है जहाना वाथ से कटके बना है है भुछ छोटा सा सबुछ प्ञुछ च्रीक अरवल और पतना के बगल पडता है सबकूर अधमल जाके यह फथुआ में फथुआ जो है पट्णा में भीमज जागा है जो का इंडर्ष्ट्री के लिए फेमोस है और दोगी केंदर बनाया जा रहे हैं बीयाडा जैसे बीयाडा प्रियादा बनाये गया है ताकि यहां के लोगा आके जो बिज्ञेस मेन है अपना अधोग के दबनाएं और अधोग चलाएं इता फटुआ पट्टना में गंगरादी में जाके मिल जाती है और इसकी सहाइक नदी कौन-कौन है दर्गा, मुरहर, रामरेखा, मादर, बिलोर, सहाइक नदी पूछे ही जाती है कहां प्रवेस करती है कहां मीती है सब पूछे जाते हैं दर्गा, मुरहर, रामरेखा, मादर, बिलोर, अब करमनासा नदी भी दचिन भ्यार की नदी है जो गंगा नदी बीच का यह यह बक्सर का बेल्ट है इसी बक्सर के बेल्ट में कैमूल पहाड़ी से कैमूल पहाड़ी से निकलती है और रूट् केमोर्पाडबर होके निकलते हूं बक्सर में छॉसा जगा पर है चॉसा जगा इसह कहा कहा से है और यह उत्तर पर बिहार की सीमान दान करती है कि अजया नदी ऑजया नदी निचर आगी कि अजया नदी अजया नदी आ लिए चोटा है जमुई कि नदी है अजर निकलती है जगह है चकई बलॉक जो हैब ठीक है बहुआ जगह मुंगति है जम्मूरी नदी में प्रभाइद होती है इसनले बहन पढ़ाया आपको उसका सक्लडी chain कहां कहां प्रभाइद हो तो पत निपना गया और मुंगेर नवादा के गोविनपूर , पतना, गया और मुंगेर। नहीं जाती होगी। से गंगम डाते होगी। नहीं मिलते होगी। नदी बनती है। अब प्रस्णन जो है पुछे के प्रस्ण देख लिए डिपेशी में नदी से एक प्रस्ण पुछते ही पूछ आते हैं देखिए सरशठ्बी जो केंसिल भी पेपर उसका प्रस्ण विस तो सोन और गंगा नदी कौन ऑगंगा नदी का संगम बेहार किसलिव सित है किसका किसका सोन का और गंगा का बताइए कहां है कि कुमेंट बक्स में आप लोग इसका इंसर दे सकते हैं अब देख लीजिए खुद देखिए आप लोग कि मैंने प्रहाय भी अब लोगों कि सोन नदी कहां मिलती है यह पटना के निकल मनेर में गंगा नदी में मिलती है यह कहां एंसर वह इसका पतना सोन गंगा का संगमस्तव कहां है कि जिला है पतना पतना के मनेर थेक है दुसरा पसंद देखिए बिहार की भूमी यहानि सीडी पी और 22 जो मैं में में वाट से इसकी बात में कर रहा हूं बिहार की भूमी निमले पस्सक्रीज जिलीत किस मदी प्ना अप्वाहित होती है को जी नदी है जिससे बिहार की भूमी अपवाहित होती है निभात्य है उससले हार में वह आघन दासमा अधी अ अब खुद देखाऊंक है जंसकते नहीं है यह ने जम्मना अउत्रप्रदेश हते हैं गदावरी महराज्टा के रेजन में और महा नदी जो भता वुरिषा के जन बहती है और भी है जे हैं खाब 30 ul भाघंगा शसे कम लंबीन वाली सबसे कम लंबाइवाली के में उपनमिको उप्णिकोण्सी है को इस भूडि गंदक कयो द thoughts आसि पुन पून और कम्बला तो कहा है तो जब से कम लब ऑड़ी आपशन है सी पून पून नदी और यह है अभी डबल यहाम हुआ है अभी डबल अग्जाम हुआ है बाइस का 21 की कुछ है तुर उसे पुछा है कि मताई यह अपनों कि सोन पूनपून सकरी और बलान बलते हैं बालन बोलते हैं ठीक है कौन निकलती है देखिए खुद आप कि इसका देखिए पून पून नदी जो है फत्वक पास पट्णा में गंगान मिलती है तो इसकी आइंसर क्या होगा पून पून नदी हो कि दो कुछ हो inhaled ॅच आइंगी आए लुक नहीं आएं गिए आए अब यह दो प्रूस्को क्या करती है की लिный प्रह्ता मिलता होता है घुर्णि नदी ji आप कहां निकलती है कितना किलोमिटर है कहां गिरती है डाल्य गुजरती है सब इसी से पुछे जाएंगे अब नेक्स पसंद देखिए विहार में निम प्रसास्निक विभाग प्रसास्निक विभाग मतलब कि कमिशनरी से से कि जोरे से गंगा नदी नहीं बहती है आप लोग खुद देखिए गंगा नदी दर्भंगा मुंगेड परमंडल में मुंगेर परमंडल पुर्णिया भागलपूर तिरूट सारण कोशी मगद कोशी मगद से नहीं बहती है इसका एंसर यह होगा है कि मुंगेर भागलपु सांस बहती है तिरूत में पढ़ता है पुर्वी चंपान पच्मी चंपारन सिता मढई सेवर ठीक है और दो डिस्टिक आते हैं यह जी पूर्व याता है इसमें तो हाजी पूर्शित भाती है पूरिया तो जानते हैं नीचे पूरिया के किसंगन भागलपुर अभा का सब्छोटा प्रमंडल है सबसे कम डिस्टिक इसमें द्रभंगा में द्रभंगा मध्वनी सुपॉल इदू और डिस्टिक आते हैं जो पताया जाएंगे जो प्रहाई जाएगा पॉलिटिक क्लास दिया जाएगा तो पुरी प्रसासनिक बहुता सबसे लंबी असले में तो एक हैर कि ज्ले में दंगा नदी सबसे लंधी है मैं बताया पीके पतना में सबसे लंबी नदी है क्या मोत्ति भागलपुर से भी है सबस्क्य घृया से बिए बैंध रपाईध होने वाली Entre में इसे उत्तर की ओर प्रभाइद हो जाली कौन सी नदी है उत्तर की ओर बताईए उत्तर की ओर मैं बताया आप लोगों कमेंट में आप कमेंट कर सकते हैं कमेंट सक्षाल में जाके गंडग भी है कोशी भी है, कमला भी है, बागमती भी है, कौन सा है, उत्तर के प्रहजर न दिया है, इसका उप्षन E हो जाएगा, ठीक है, एच्छासटे बीपिसी पिरी में पूछा गया प्रश्ना है, देखिए, गंड़क, उत्तर से मिलती है न सब, कोशी, कमला भलान, बागमती, बागमती यहां पर है, गंड़क यहां पर है, यह जो है, कमला कच्छेतर है, कोशी कच्छेतर है, तो यह सब जो है नदिया उत्तर, उत्तर दिशा की और जो इससे मिलती है, पूछा यह प्रशन है कि, तो इसके आपसर E हो जाएगा, बिहार का स उत्तर बिहार की नदी है नेपाल हेमाले से निकलती है इस पर 54 में समझाता हुआ इस पर बांध बनाया गया तो बांध कर नियमान हुआ समझाता भारत सरकार और भारत सरकार और नेपाल के बीच हुआ है लगतार अपनी धारा चेंज करती है जिसे कान क्या होता है कि इसमें और नेपास से पन चुटता है तो पानी बाढ़ की समभवना अधिक होती है धराज़ेंशने चलते हैं गाउं से गाउं कर जाते हैं इसले इसको विहार का सोग जाता है विहार का विसाब कोशिक भी कहा जाता है इसको कि है हुँ हु और साथ ये सुप्रोल डिस्टिक से यह देखे इतने टाइप की प्रस्ण पीछे हो गया था कोई बात नहीं कि प्रस्ण पीछे हो गया था री एक्जाम में पुछा गया था कहा गया यह बीपेसी री एक्जाम में जो हुआ था अक्टूबर मत में गवा था उसी के बाइमात कर रहा हूं मैं देखिए नदियों से एक नएक प्रस्ण बंगते ही बंगते हैं आप देख लिए शुटी एक्जाम सटी कैंसिल सीडी पी ओ डबल एओ च्यासट हर साल एक नशाल पुछते हैं सहाइक नदी हो कुछ हो इससे पुछते हैं यह इसे सवाल पूछे जाते हैं इस पर फोकस करना है इसकाला में आप लोग मेरे tips चाते हैं तो 갑 फेस्बुक स्वाषिल मिडीया का एक है तो speaking इस्टाग्राम टेलीग्राम टेलीघ्राम जानते हैं उच्छे अ करन डलते हैं इसक्तवत rifles होगा ईतिहास के प्रस्नों का बहुछर एक अलग स्री चलेगा प्रश्णों का माधि कि मैं चाहता हूं कि आप लोग भी अच्छे से पढ़ें त्याइड़ी से करें इसके लावें मेरे साथ एक और है कि मेरे संस्था द्वारा एक प्रगाम त्लाए जा रहा है टेस्स प्रगाम और सठ्वी भी प्रवरी के लिए अब लोग और तैयारी को धार दे सकते हैं इसे एक साथ जैहिन जैभारत और सबी को गुड्णाइट और सभी को मैं चाहता हूं सुब नहीं तो कि तायारी कड़े रहें थाकि सफलता आपके कदमू में है सब थीक बानू अच्छा से तयारी करा तो निज हूं भीन गरा मिलके झाल झाल